तसले में सही फुटते हैं।
भाइयों नमस्कार। भाइयों ये जो प्लाट आप देख रहे हैं ये ज़ीरो दो सौ अड़तीस का है और ये भाइयों पेड़ी गन्ना है। भाइयों ये वीडियो इसलिए बनाई जा रही है क्योंकि इसमें आज खाद डाल लिया है किसान द्वारा और पिछले साल जो इन्होंने खाद और दवाई लगाई थी उस दवाई का इतना बढ़िया रिजल्ट आया था। टॉप बोरर बिल्कुल नाम भी नहीं था इस खेत में। टॉप बोरर की जो सुंडी होती है एक भी पौधे में नहीं थी। तो इसलिए वही खाद और दवाई इस बार दोबारा से रिपीट हो रहा है पेडी में, क्योंकि उसका अच्छा रिजल्ट आया और ये किसान अब इस बार टोटल खेत में अपने में, भले से ही चाहे तेरह दो सौ पैंतीस है या ज़ीरो जो दो सौ अड़तीस, सारे में वही खाद और दवाई लगाएँगे। और सिर्फ एक ही बार पिछले साल लगाया था, एक ही बार दवाई लगाई थी और खाद तो कई बार लगाया लेकिन दवाई एक ही बार लगाई थी। और खेत में इतना बढ़िया रिजल्ट आया, गेहूँ कटा गन्ना भी लगभग पचास से ऊपर का गन्ना छोटे बीघे में निकला था। और इस बार पेड़ी गन्ना है, इस बार भी वही दवाई रिपीट होगी। तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि कौन सी दवाई किसान मिला रहे हैं। और इस गन्ने में अभी तक फ़िलहाल तो कोई रोग नहीं है और ना ही इसमें कोई अभी दवाई लगी है, ना ही ना ही कोई स्प्रे आया लगा है। सिर्फ एक बार यूरिया लगाया है एक एकड़ में डेढ़ बैग। तो मैं चलो चलता हूँ। ये देखिए, ये मिलाया जा रहा है खाद। ये भाई इसमें यूरिया है, डेढ़ बैग यूरिया मिलाया जा रहा है भाइयों इसमें, और इसके साथ यूरिया के साथ मिलाया जा रहा है गन्ना स्पेशल, मल्टीप्लेक्स कंपनी का है गन्ना स्पेशल। ये एक एकड़ में डेढ़ बैग यूरिया और दस किलोग्राम भाइयों गन्ना स्पेशल है। भाइयों गन्ना स्पेशल से गन्ना का रंग एकदम दस दिन में ही देखना कितना बदल जाता है और ग्रोथ बहुत अच्छी करता है। और भाइयों इंसेक्टिसाइड जो है, इंसेक्टिसाइड मैं दिखाऊंगा आपको। भाइयों इंसेक्टिसाइड है सीरा सागी, ये देखिए, जिसमें फिप्रोनिल होता है चालीस परसेंट और इमिडाक्लोप्रिड चालीस परसेंट। भाइयों ये जो है दो दो थैली हैं सौ सौ ग्राम की, और इसमें सिर्फ एक ही डाली गई है क्योंकि पिछले साल एक एकड़ में एक ही लगाई थी किसान ने। और इधर को दूसरा खेत जो है एक एकड़ में ये एक थैली लगेगी और दूसरे खेत में एक एकड़ में ये दूसरी थैली लगेगी। तो भाइयों सौ ग्राम केवल, जैसे किसान दो सौ ग्राम लगाते हैं खाद में मिला के, लेकिन इन्होंने केवल सौ ग्राम ही दवाई मिलाई है। और पहले वो पानी में मिलाई, फिर रेत में मिलाई, फिर यूरिया में। तो भाइयों कुल मिला के बात यह है, इसमें तीन आइटम मिलाए गए हैं एक एकड़ खेत में, डेढ़ बैग यूरिया, दस किलो गन्ना स्पेशल और तीसरा है कीटनाशक भाइयों सीरा सागी। अगर आपके यहाँ सीरा सागी ना मिलेगी तो आप लेसेंटा ले सकते हैं बायर की, या आदामा की रनपो ले सकते हैं, या घरडा की पॉलिश ले सकते हैं, कोई सी भी दवाई आप ले सकते हैं। लेकिन भाइयों, इस खेत में पिछले साल बहुत बढ़िया रिजल्ट आया था और कोई स्प्रे नहीं किया गया था। इस बार भी अभी तक कोई स्प्रे नहीं किया गया है और ना ही कोई करा जाएगा। केवल एक बार 100 ग्राम इसमें सीरा सागी लग रही है और गन्ना स्पेशल। तो भाइयों, गन्ना स्पेशल भी बस अब जो लगना था लग गया, सीरा सागी भी जो लगनी थी लग गई। अब तो बस आगे को सिर्फ यूरिया लगाया जाएगा। और खेत की मैं वीडियो बात को भी दिखाऊंगा कि इसका कैसा रिजल्ट आया, क्योंकि किसान भाई इतनी स्प्रे कर रहे हैं और तरह तरह की दवाइयाँ लगा रहे हैं, लेकिन फिर भी टॉप बोरर नहीं रुक रहा। तो इस खेत की मैं एक सप्ताह बाद फिर वीडियो बनाऊंगा कि कैसा रिजल्ट आया, कैसा कलर है। कलर तो भाइयों अब भी बढ़िया है, मेड़ा भी काफ़ी है, लेकिन मैं इसलिए वीडियो बनाऊंगा कि टॉप बोरर तो नहीं आया खेत में। और यूरिया की मात्रा भाइयों डेढ़ बैग एक एकड़ में किसान भाई लगाते नहीं जीरो दो सौ अड़तीस में, लेकिन इसमें लगाया गया है क्योंकि किसान का पहले पहले भी एक्सपीरियंस किया है डेढ़ बैग यूरिया और गन्ना स्पेशल और सीरा सागी का। तो भाइयों सीरा सागी का बहुत बढ़िया रिजल्ट आया था इस खेत में। आप भी टॉप बोरर रोकने के लिए और नीचे से भाइयों जो दीमक गिंडार को रोकने के लिए बहुत अच्छा काम करती है सीरा सागी, आप भी इसे लगा सकते हैं। सीरा सागी ना मिले तो लेसेंटा ले सकते हैं, जिसमें इमिडाक्लोप्रिड चालीस परसेंट और फिप्रोनिल चालीस परसेंट। तो भाइयों आपने किसी ने ये लगाया है, कुछ किसान भाई कहते हैं कि दो बार लगाना चाहिए, आप लगाओ और एक बार फिर लगाओ, लेकिन भाइयों इसकी जो मेन डोज है वो 200 ग्राम प्रति एकड़ की होती है, लेकिन किसान भाई एक ही बार सौ ही ग्राम लगा रहे हैं, 200 ग्राम की बजाय 100 ग्राम केवल। तो भाइयों आपने अगर इसका रिजल्ट लिया है सीरा सागी या लेसेंटा का, तो आप कमेंट में बताएं कि आपके यहाँ पर कैसा रिजल्ट आया इसका और टॉप बोरर आया या नहीं, और आप कितनी डोज लेते हैं सीरा सागी की। भाइयों ये वीडियो में आप कमेंट में ज़रूर बताएं। तो भाइयों वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार।